हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत है आप सभी साथियों का एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल Agri unique पर। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे तारामीरा एवं कुसुम तिलहनी फसल के बारे में। और जो भी स्टूडेंट्स चैनल पर पहली बार आए हैं वो चैनल को विजिट कर लेंगे और पुरानी वीडियोस देख लेंगे। वीडियोस पसंद आए तो उन्हें लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिएगा। और सभी साथी हमारे टेलीग्राम चैनल को ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा, वहाँ पर जो है आपको बहुविकल्पी क्वेश्चन प्रोवाइड कराए जाते हैं, प्रतिदिन पाँच प्रश्न और महत्वपूर्ण जानकारियाँ उपलब्ध कराई जाती हैं। तो चलिए आज का सेशन शुरू करते हैं तारामीरा एवं कुसुम का। तारामीरा, इसका वानस्पतिक नाम देखेंगे इरुका सेटाइवा। उत्पत्ति स्थान अफ्रीका है और यह उपजाऊ एवं अनुपजाऊ दोनों भूमि पर आसानी से उगाया जा सकता है। और तेल प्रतिशत की बात करें तो इसमें पैंतीस प्रतिशत तेल उपलब्ध होता है। नेक्स्ट है बीज दर की बात करें तो पाँच किलोग्राम प्रति हेक्टेयर इसके लिए बीज पर्याप्त होता है और दूरी तीस सेंटीमीटर रो टू रो और दस सेंटीमीटर प्लांट टू प्लांट इसकी दूरी उपयुक्त होती है। और बुआई पंद्रह सितंबर से लेकर पंद्रह अक्टूबर के बीच इसकी बुआई की जाती है। नेक्स्ट है किस्में देख लेंगे, कुछ महत्वपूर्ण किस्में हैं। टी ट्वेंटी सेवन यह बराने के लिए उपयुक्त होती है और I T S A R T M तीन सौ चौदह नरेंद्र तारा, जिसे आर टी एम चौदह के नाम से जानते हैं, ये तीनों की तीनों वेराइटियाँ जो होती हैं पछेती के लिए, पछेती खेती के लिए उपयुक्त होती हैं। नेक्स्ट इसमें उपज की बात कर लेंगे तो छः से दस क्विंटल प्रति हेक्टेयर उपज प्राप्त हो जाता है। मुख्य कीटों की बात करें तो मुख्य कीट में पहला है आपका मोयला, जिसे एफिड के नाम से जानते हैं इंग्लिश में, और इसे मेटासिस्टॉक्स वन एम एल प्रति लीटर के हिसाब से छिड़काव करके इसे निजात पाया जा सकता है। नेक्स्ट है अन्य कीट जैसे गंदिल कीट, हिरक तितली एवं आरा मक्खी जो क्रूसीफेरी कुल के सभी सदस्यों पर नुकसान पहुंचाती है। नेक्स्ट की बात करें कुसुम फसल की। कुसुम फसल में हम चर्चा करेंगे इसके बॉटेनिकल नेम का, तो कार्थेमस टिंकटोरियस इसका वैज्ञानिक आपका वानस्पतिक नाम है कार्थेमस टिंकटोरियस। कुल कंपोजिटी है और इसकी खेती महाराष्ट्र व आंध्र प्रदेश में रबी के सीजन में किया जाता है। और इसके तेल में, इसके बीजों में तेल का प्रतिशत बात करें तो बत्तीस प्रतिशत तेल पाया जाता है। वह इसकी खली में सर्वाधिक नाइट्रोजन सात दशमलव आठ आठ प्रतिशत इसमें नाइट्रोजन पाया जाता है, जो खाद के लिए सर्वाधिक उपयुक्त होता है खली। और नेक्स्ट की बात करें, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से बनता रहता है, कई बार क्वेश्चन जो है बने हुए हैं परीक्षाओं में।
ये कुसुम के तेल में लिनोलिक अम्ल अधिक पाया जाता है, जो हृदय रोगियों के लिए सबसे उपयुक्त माना जाता है। लिनोलिक अम्ल इसमें अठहत्तर प्रतिशत सबसे ज़्यादा लिनोलिक अम्ल पाया जाता है। कुसुम के पुष्प को कार्मीन भी कहा जाता है। ये आप नोट डाउन करते चलिएगा, जो भी अंडरलाइन करते चल रहे हैं। नेक्स्ट टॉपिक है बीज दर के बारे में बात करें तो कुसुम के लिए 15 से 20 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर असिंचित क्षेत्र के लिए उपयुक्त होता है बीज, और 10 से 15 किलोग्राम एक हेक्टेयर के लिए सिंचित क्षेत्र के लिए कुसुम का बीज उपयुक्त होता है। कुछ मुख्य किस्में हैं तारा, मंजीरा और नाग सेवन, इसे भी याद रखिएगा। नेक्स्ट है व्याधियाँ। व्याधियों में रस्ट एवं विल्ट लगते हैं, यानी जो रोग लगते हैं उसमें रस्ट एवं विल्ट प्रमुख हैं और कीट में माहू प्रमुख है। इसके अलावा उपज की बात करें तो उपज होता है छः से आठ क्विंटल प्रति हेक्टेयर असिंचित क्षेत्र में और बीस क्विंटल प्रति हेक्टेयर सिंचित क्षेत्र में इसकी उपज देखी गई है। तो आज के सेशन में बस इतना ही, मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। तब और पूरा वीडियो देखने के लिए आप सभी साथियों का धन्यवाद। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और आप सभी लोग हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइएगा। वहाँ आपको बहुविकल्पी प्रश्नों का प्रतिदिन पाँच प्रश्न दिए जाते हैं, जिससे आपकी तैयारी बेहतर से बेहतर हो सकती है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी साथियों का धन्यवाद।